आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से जुड़े अपडेट्स और नोटिस के बारे में। तो उसके लिए आपको गूगल पे सर्च करना होगा AMU एग्ज़ाम कंट्रोलर। जैसे ही आप सर्च करते हैं तो जो भी पहला आइकन शो होगा आपको वो एएमयू का वेबसाइट आइकन है। आपको उस पर क्लिक करके ओपन कर लेना है वेबसाइट। इसमें नीचे आते ही जैसे कि आपको पता है एडमिशन सेक्शन में हमें सारा कुछ मिल जाएगा, इनका काउंसलिंग शेड्यूल भी और रिज़ल्ट का भी। तो हम पहले रिज़ल्ट के बारे में जानते हैं। रिज़ल्ट वाले पे क्लिक करेंगे लिंक पे आप, सो इस तरह से ओपन होगा, जिसमें फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर साइंस का रिज़ल्ट आ चुके हैं, जिसमें एमएससी मायो माइक्रोबायोलॉजी का रिज़ल्ट रिसेंटली में अपडेट हुआ है। फैकल्टी ऑफ आर्ट्स का भी रिज़ल्ट आ चुका है। फैकल्टी ऑफ कॉमर्स का, जिसमें M B A, M T T M अभी रिसेंट में ऐड हुआ है। Faculty of engineering and technology का तो सभी रिजल्ट्स काफ़ी पहले ही आ चुके हैं। फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस का रिज़ल्ट आ चुका है, इसमें आप देख सकते हैं B S C, M S C, इसमें M S C wild life science और एम एस सी बटैनी का रिज़ल्ट भी अभी आया है, और एम एस सी बायोटेक्नोलॉजी का भी। फैकल्टी ऑफ लॉ का रिज़ल्ट आ चुका है। Faculty of international science, international studies का, फैकल्टी ऑफ मेडिसिन का, faculty of management study and research, इन तीनों के आ, इसमें I think M B A hospital administration का बाद में आया है। बाकी आई बी एफ और M B M B A I B F का रिज़ल्ट आ चुका है पहले ही। इसके बाद अगर हम बात करें फैकल्टी ऑफ साइंस की, तो ये रिज़ल्ट हैं सबके अपलोड हो चुके हैं। फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस में ये रिज़ल्ट्स हैं जो आ चुके हैं, एम एस डब्ल्यू रिसेंट में आए हैं। फैकल्टी ऑफ थियोलॉजी में ये आए हैं, जिसमें अभी एम ए शिया थियोलॉजी आया है। फैकल्टी ऑफ यूनानी मेडिसिन का रिज़ल्ट अभी नहीं आया है। सीनियर सेकेंडरी का रिज़ल्ट आ चुका है और ब्रिज कोर्स का रिज़ल्ट आ चुका है। इसके अलावा अगर हम काउंसलिंग शेड्यूल की बात करें तो काउंसलिंग शेड्यूल ये सेकंड वाला लिंक है, आपको इस लिंक पे क्लिक करके काउंसलिंग शेड्यूल ओपन कर लेना है। इसमें आप रिज़ल्ट देखेंगे तो faculty of engineering and technology का रिज़ल्ट आ गया, जिनका आ, कम मतलब एडमिशन शेड्यूल आ गया, जिनकी काउंसलिंग स्टार्ट भी हो चुकी है फिफ्थ सितंबर से। फैकल्टी ऑफ मेडिसिन का भी रिज़ल्ट आ गया, इसके बारे में हम बता चुके हैं। सीनियर सेकेंडरी स्कूल का भी आ चुका है, इसके बारे में भी हम बता चुके हैं, जिसकी काउंसलिंग होपफुली टेंथ सितंबर से स्टार्ट हो रही है, एज इन डेट यही है, मुझे क्लियरली याद है। ब्रिज कोर्स का भी एडमिशन का स्केड्यूल आ चुका है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, ब्रिज कोर्स बॉयज़ और गर्ल्स। तो मैं बॉयज़ वाले पे क्लिक करके आपको शेड्यूल कैसा है वो दिखा देती हूँ। इनका शेड्यूल भी सेम ही है, क्योंकि एसएससी और ब्रिज कोर्स दोनों का एक ही साथ ही होता है। ये मैंने आपको कल भी बताया था, अगर आपने हमारे कल की वीडियो देखी होगी तो। Yes I was right, ten September से इनका काउंसलिंग स्टार्ट हो रहा है, यानी कल से इनकी काउंसलिंग स्टार्ट हो रही है।
काउंसलिंग को मैं एक बारी पहला राउंड आपको ब्रीफली अपडेट कर देती हूँ। टेन से ट्वेल्व सितंबर के बीच जो भी स्टूडेंट्स ने का नाम आया है रिज़ल्ट में, जिनके भी रोल नंबर्स हैं, उन सबको, चाहे वो किसी में भी हो, selected list, chance memo list यानी वेटिंग लिस्ट या फिर स्पेशल कैटेगरी में, उन सबको दस से बारह सितंबर के बीच में किसी भी एक दिन जो टाइमिंग है उसके दौरान काउंसलिंग पोर्टल पर जाके एक्टिविटी परफॉर्म करनी होगी। और एक्टिविटी क्या होगी, आपको फर्स्ट रजिस्ट्रेशन करना है, then log in, then document upload करने हैं, फिर चॉइस फिलिंग का अगर ऑप्शन हो तो करनी है, और फिर सबमिशन कर देना है, सारा कुछ सबमिट कर देना है। ये कैसे करना है इसके ऊपर वीडियो ऑलरेडी एक डली हुई है हमारे चैनल पे, आप उसे देख सकते हैं। थर्टीन सितंबर से सिक्सटीन सितंबर के बीच में उन्हीं स्टूडेंट्स को अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करना है, अगेन काउंसलिंग पोर्टल से ही। फिर सेवनटीन और एटीन एक्सेप्शनल है क्योंकि उनके लिए हैं जिनका डॉक्यूमेंट में कोई प्रॉब्लम आता है और उनको रिजेक्ट कर दिया जाता है, तो सेवनटीन सितंबर को उनको चांस मिलेगा रीसबमिशन करने का और एटीन को उन्हीं रीसबमिटेड डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद by nineteen September to twenty first September के बीच में आपकी फर्म लिस्ट आ जाएगी। उसके बाद आपका नेक्स्ट काम जो होगा वो आपका ट्वेंटी सेकेंड सितंबर से होगा। आपको अगर आप एडमिशन लेना है तो आपको एडमिशन फ़ी भरनी होगी। ट्वेंटी सेकेंड से ट्वेंटी फोर्थ सितंबर तक का आपके पास टाइम होगा फ़ी भरने का। और अगर आपके ट्वेंटी फोर्थ तक नहीं भर पाए तो ट्वेंटी फिफ्थ लास्ट डे होगा, बट आपकी लेट फ़ाइन लगेगा, लेट फ़ी का, जो भी आप कह सकते हैं, एडमिशन फ़ीस में फ़ाइन लग के फिर आपको दिया जाएगा एडमिशन। तो ये है ब्रीफली काउंसलिंग में जो आपको करना है। आपको काम सिर्फ एक ही दिन ही करना है, जो पहली एक्टिविटी करनी है वही करनी है, और उसके बाद आपको फॉर्म लिस्ट आने पर फ़ीस भरनी है, क्योंकि वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स आपको लॉगिन करना होगा, लेकिन करेंगे तो वो वहाँ पे बैठे ऑफिसर्स ही, क्योंकि उसमें आपका कोई काम नहीं है। और उसके बाद ये एक्सेप्शनल्स के लिए है, और उसके बाद तीन दिन में किसी भी टाइम लिस्ट आ सकती है, तो उसमें भी आपका कोई काम नहीं है। सो आपको सिर्फ इतना ही परफॉर्म करना है एज एन काउंसलिंग और एडमिशन शेड्यूल में। आई होप आपको ये ब्रीफ इंट्रोडक्शन समझ आया होगा। अगर आपको डिटेल में चाहिए तो आप डिटेल में हमारी वीडियोस चेक कर सकते हैं। That's it for the video. Thank you.